देखिए इस वीडियो में हम डेट्स के बारे में पढ़ेंगे इन MongoDB. शो डीबीज कर लेते हैं एक बार, ठीक है। स्कूल के अंदर जाते हैं, यूज स्कूल, ठीक है। शो कलेक्शंस करते हैं, कुछ है भी इसके अंदर या खाली पड़ा है। स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, देखते हैं भाई, शक्ल देखते हैं कौन कौन से स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। एक ही स्टूडेंट है बेचारा राम, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, डिलीट करते हैं इसको। डिलीट मैंने चला दिया मैंने, ठीक है। अब स्टूडेंट्स के अंदर मैं क्या करने जा रहा हूँ, एक स्टूडेंट को इंसर्ट करने जा रहा हूँ जिसकी आईडी क्या है, ठीक है, मैं खुद दे रहा हूँ जीरो। नाम क्या है जिसका, राम ही नाम है, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। और डेट ऑफ बर्थ DOB। अब देखिए डेट पढ़ने जा रहे हैं, डेट हम दे सकते हैं स्ट्रिंग में, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन एफिशिएंट नहीं होगा, सिंपल सी बात है। वो तो स्ट्रिंग है ना, हम खेल नहीं पाएंगे उससे, ऑपरेशंस नहीं कर पाएंगे, कन्वर्जन नहीं कर पाएंगे, कंपेयर नहीं कर पाएंगे, समझ रहे हो। इसीलिए, इसीलिए हमारे पास एक फंक्शन होता है ISO date, जो कि हेल्प करता है हमें टू क्रिएट डेट ऑब्जेक्ट, ठीक है। जैसे इंटीजर होता है, स्ट्रिंग होता है, ऐसे ही क्या है, डेट ऑब्जेक्ट है, डेट डेटा टाइप है। तो इसका जन्मदिन है ISO, लिखते हैं ISO ऐसे कैपिटल में, डेट, ठीक है, ब्रैकेट उसके अंदर स्ट्रिंग, ठीक है, ये क्या है, फंक्शन है ISO date. अच्छा, यहाँ पर देंगे हम उसकी जन्मतिथि 2000, ठीक है, देन महीना, ठीक है, देन दिन, ठीक है, db dot students dot find dot pretty, आ गया भाई, आ गया, देख रहे हो 2000 साल, ठीक है, पहला महीना और 30 तारीख, देन टी, देन ये कुछ कथा लिखी हुई है। टी क्या है, सेपरेटर है, जो कि सेपरेट करता है डेट को टाइम से। ये क्या है, टाइम आता है, अगर आपने दिया हो तो, अभी हमने नहीं दिया था तो ये जीरो जीरो आ रहे हैं। और देन आता है जेड, जेड रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पे यूटीसी टाइम जोन। बताऊंगा मतलब क्या होता है यूटीसी। यूटीसी का मतलब है कोऑर्डिनेटेड यूनिवर्सल टाइम। ये एक स्टैंडर्ड है, पूरे संसार का एक स्टैंडर्ड है टाइम को नापने का। हमारी घड़ियों में जो टाइम है वो डिफरेंट हो सकता है, लेकिन यूटीसी क्या है, यूटीसी सेम होगा। तो जेड रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पे यूटीसी टाइम जोन, क्योंकि हमने दिया नहीं है, हमने तो सिर्फ उसकी डेट दी थी भाई, डेट ऑफ बर्थ, ठीक है, ना ही टाइम दिया ना ही टाइम जोन दिया, ठीक है। अच्छा, तो हमने देख लिया कि हाँ भाई ये एक तरीका है क्रिएट करने का डेट को, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब दूसरा बंदा आता है जिसका नाम है क्या, बहुत यूनिक नाम है इसका, श्याम। अब इसकी डेट ऑफ बर्थ देखते हैं, इसकी डेट ऑफ बर्थ है 25 जनवरी 2000, लेकिन हमें यहाँ पे टाइम भी पता है, तो टी सेपरेटर दिया, हमें एग्जैक्ट टाइम पता है, दोपहर के 2 बज रहे थे 20 मिनट और 23 सेकंड, ठीक है। लेकिन टाइम जोन का नहीं पता, टाइम जोन हमें पता है बल्कि, है ना, क्या है, यूटीसी। अच्छा, एरर आ गई क्योंकि हमने आईडी 0 ही दी है, इसकी 1 कर देते हैं, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। चलिए फाइंड किया प्रिटी, बहुत अच्छी बात है कि हाँ भाई आईएसओ डेट फलाने ढिमकाना, ठीक है। तीसरा स्टूडेंट जिसकी आईडी क्या है 2, नाम क्या है इसका, अक्षित नाम है भाई, अक्षित, ठीक है। इसकी जन्म तिथि क्या है, 2005, ठीक है, फरवरी, 14 फरवरी 2005। अच्छा, टाइम सेम ही है मान लेते हैं, ठीक। अब जेड नहीं है, हमें इसका टाइम जोन पता है भाई, एग्जैक्ट टाइम जोन कि हाँ भाई प्लस दो घंटे आगे है। यहाँ पे मैं लिखा है क्या है, प्लस दो घंटे, यानी कि यूटीसी से दो घंटे आगे, ठीक है, इतनी सी बात। इसे बोलते हैं ऑफसेट, टाइम जोन ऑफसेट। अभी तो मैं आपको डेट क्रिएट करना ही सिखा रहा हूँ, ठीक है, घबराइए मत। प्रिटी कर दिया है मैंने, बहुत अच्छी बात है। अब देखिएगा अक्षित को हमने दो घंटे बाद जेड तो आ गया है, लेकिन टाइम देख रहे हैं, टाइम, टाइम बदल गया है, अकॉर्डिंगली टाइम बदल गया है। तो MongoDB ने अकॉर्डिंगली चेंज कर दिया है टाइम ऑफसेट से, ठीक। हमने क्या बोला था, हमने बोला था कि यूटीसी के दो घंटे बाद, ठीक है, हमने बोला था कि दो बीस और यूटीसी से दो घंटे आगे, तो यूटीसी में कितना होगा, दो घंटे पीछे होगा ना, दो घंटे पीछे, ठीक है। हमने डेट क्रिएट करना सीख लिया है। अब स्टार्ट करते हैं क्वेरी करना। हम कर सकते हैं db dot students dot find, ठीक है। क्वेरी किस में लगानी है, डीओबी फील्ड है, डीओबी, ठीक है। ग्रेटर देन लगा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ग्रेटर देन, और यहाँ पे एक डेट दे देते हैं ISO date greater than दो हजार बारहवां महीना बारह तारीख, ठीक है, ग्रेटर देन इक्वल टू दे दिया मैंने, ठीक है। तो एक ही स्टूडेंट आया है जिसका नाम है अक्षित, जिसकी डेट ऑफ बर्थ दो हजार बारह महीना बारह तारीख से ज्यादा है, ठीक, कोई नहीं बात नहीं है। हम यहाँ पे ग्रेटर देन लेसर देन कुछ भी लगा सकते हैं, दोनों एक साथ लगा सकते हैं, ठीक है। ऑब्वियसली हम सॉर्ट कर सकते हैं, find sort DOB colon minus one dot pretty sort हो गया, डिसेंडिंग ऑर्डर में माइनस वन किया हमने। हम aggregation में यूज कर सकते हैं, कैसे, db dot students dot aggregate, aggregate में लिस्ट जाती है, लिस्ट दे दी हमने। मान लीजिए मुझे क्या करना है, ये तीन स्टूडेंट्स हैं, मुझे पता है कि दो हज़ार साल डेट ऑफ बर्थ वाले राम है, श्याम है, और दो हज़ार पाँच वाला अक्षित है। मेरे को ग्रुपिंग करनी है साल के हिसाब से, ठीक है। तो डॉलर ग्रुप स्टेज इस्तेमाल करेंगे हम। इसमें क्या देते हैं हम, इसमें आईडी में जाता है वो फील्ड जिसके अलोंग हमें क्या करना है, ग्रुपिंग करनी है, डीओबी के अलोंग करनी है, ठीक है, डीओबी के अलोंग। अच्छा, अगर मैं क्या करूं यहाँ पे आईडी मैंने सिर्फ डीओबी दे दी, डॉलर साइन डीओबी फील्ड दे दी, कुछ सिंटेक्स में गड़बड़ हो गई है, ठीक है, कॉमा सेपरेटेड आते हैं और ये जेसन फॉर्मेट में, ठीक है। अच्छा, क्या आ गया ये, ये बेसिकली तीन ग्रुप बन गए हैं अब मेरे सामने, समझ रहे हैं, ग्रुप बन गए हैं तीन on the basis of their dates. Simply यही तो करता है ग्रुप। ग्रुप ही करता है। जैसे आप यहाँ पे मैं आईडी की जगह नेम दे दूं, नेम, ठीक है, तो क्या किया इसने, राम नाम के डॉक्यूमेंट्स को एक ग्रुप में डाल दिया, श्याम नाम के डॉक्यूमेंट्स को एक ग्रुप में डाल दिया, अक्षित नाम के स्टूडेंट्स को एक ग्रुप में डाल दिया। अभी यही करा है इसने, वो कुछ नहीं किया है। हम ये थोड़ी ना चाहते हैं कि हम डेट से करें ये डीओबी, ठीक है, हम ये थोड़ी चाहते हैं, हम चाहते हैं साल से ग्रुपिंग करना, ठीक है। तो कैसे करेंगे, तो आईडी मेरे को डीओबी नहीं चाहिए, मेरे को क्या चाहिए, मेरे को चाहिए ईयर, ठीक है। ईयर कैसे निकलेगा, डॉलर साइन $year ऑपरेटर से, ठीक। कहाँ से निकालना है? डीओबी से निकालना है, डीओबी से निकालना है। एंटर किया, अब आ गया। अब दो ग्रुप बन गए हैं, देख रहे हो, 2005 का एंड 2000 का। मेरे को ये चाहिए नाम, चाहिए नाम। अच्छा तो नाम ले लेते हैं। नाम क्या होगी? लिस्ट होगी, ठीक है। यहाँ पे एक्सप्रेशन लिखी, एक्सप्रेशन क्या होगी? डॉलर साइन पुश, ये सब पढ़ चुके हैं अपन। नेम, नेम्स में पुश कर दीजिए नाम फील्ड को हर ग्रुप के लिए। आ गया भाई 2005 के नाम आ गए हैं अक्षित। 5 साल में जन्म हुआ था अक्षित का, 2000 में जन्म हुआ था राम और श्याम का, ठीक है। तो ये ग्रुप क्या है? देखो ग्रुप की शक्ल यहाँ से स्टार्ट हुई है और यहाँ तक खत्म हुई है, यहाँ तक पूरी, समझ रहे हो बात को। पहले क्या ग्रुपिंग किससे करी मैंने? ईयर से। देन मेरे को क्या क्या चाहिए? नेम चाहिए। ये एग्रीगेशन की जो आधे घंटे की वीडियो थी उसमें सब पढ़ा रखा है, टेंशन मतलब, ठीक है। मेन मुद्दा ये है कि एक ईयर ऑपरेटर जैसा कुछ होता है जो कि हम यूज कर सकते हैं to extract year from the date, समझ रहे हैं। अब देखो अगर ये स्ट्रिंग हो तो थोड़ी ना कर सकते थे, ठीक है। चलिए अच्छी बात है, हमने सीख लिया कुछ। एक काम करते हैं, हटाते हैं, कुछ नया करते हैं। ठीक है, उससे पहले उससे पहले आपको बता दूं कि जैसे डॉलर साइन ईयर ऑपरेटर था, ऐसे बहुत सारे ऑपरेटर्स होते हैं to extract different different fields है ना, different different values from the ISO date. जैसे कि डे ऑफ मंथ, यहाँ पे खास आपके लिए देखेगा dollar sign day of month to extract कि भाई तारीख क्या है, एग्जैक्ट डे। दूसरा क्या है? डॉलर साइन मंथ, 1 से 12 तक कौन सा महीना चल रहा है। Then day of the year, 1 से तीन सौ छियासठ तक कौन सा दिन चल रहा है। देन आर 0 से 23 कौन सा घंटा, मिनट 0 से 59 कौन सा मिनट, देन सेकंड्स 0 से 59 कौन से सेकंड्स, एंड then millisecond, ठीक है। जल्दी से मोंगो शेल पे चलते हैं और ये सारे एक बार इंप्लीमेंट करके देख लेते हैं। एग्रीगेट किया मैंने, ठीक है, और फटाफट से क्या एग्रीगेट कर लेता है, एक लिस्ट लेता है, ठीक है। कॉमा सेपरेटेड क्या स्टेजेस होती हैं, पहली स्टेज में डाल देता हूँ मैं मैच, डॉलर साइन मैच, ठीक है। मेरे को सिर्फ राम चाहिए, ठीक है। मैच में मैं डाल देता हूँ नेम होगा क्या, राम, ठीक है, और कुछ नहीं चाहिए मेरे को, राम, ठीक है, राम आ गया। बल्कि एक काम करते हैं, श्याम ले लेते हैं जिसमें टाइम भी होगा, ठीक। अच्छा अब दूसरी पाइपलाइन में हम प्रोजेक्ट का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। प्रोजेक्ट यहाँ पे ना, यहाँ पे सारे ऑपरेटर यूज कर लूंगा, देखो मैं, ठीक है। सबसे पहले डे ऑफ मंथ, ये क्या है, फील्ड का नाम। अच्छा फील्ड का नाम, एक्सप्रेशन, एक्सप्रेशन में क्या होगा, ऑपरेटर, कौन सा operator, day of month, day of month, किसका day of month, dollar sign DOB का। आ गया भाई 25, आ गया 25, और हमें पता था कि भाई क्या 25 तारीख थी, ठीक है, ठीक है भाई। अब क्या चाहिए मेरे को, एक काम करते हैं, इसको कॉपी कर लेते हैं फटाफट से ना, यहाँ पे लिखेंगे ऐसे, ठीक है ना, यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है भाई। दूसरा था कि महीना, महीना चाहिए, डॉलर साइन मंथ, कहाँ से, डीओबी से, ठीक है। Then comma day of year चाहिए, डे ऑफ ईयर, ठीक है, ऑब्वियसली नाम कुछ हो सकता है। डे ऑफ ईयर ऑपरेटर का इस्तेमाल कहाँ से उठा के लाओ, डेट ऑफ बर्थ से शाम की। देन ठीक है, सिर्फ आर लेंगे, मिनट सेकंड नहीं लेंगे, आर ले रहे हैं, ठीक है। डॉलर साइन आर कहाँ से, डीओबी से and then finally dollar sign है, डॉलर साइन फील्ड का नाम है ना क्योंकि, ठीक है। Then millisecond M S बोल देते हैं इसको, और कहाँ से उठा के लाओ, क्या लाओ पहले तो मिली सेकेंड कहाँ से लाओ, डॉलर साइन डी ओ बी से, ठीक है। चलिए कंट्रोल कंट्रोल सी, टर्मिनल में आते हैं और पेस्ट करके देखते हैं। आगे भी आगे देखो 25, ठीक है, आ गया था महीना एक, महीना एक था। एक, एक काम करते हैं, अब देख, अब चेक करते हैं, ठीक है भाई 25, 25 भाई ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। पहला महीना, पहला महीना, डे ऑफ ईयर, हाँ भाई 25 है, 25 है, स्टार्टिंग से भी ना, स्टार्टिंग से 25 ही है। घंटा चौबीस, चौबीस, सॉरी चौदह, ठीक है। Then M S, M S zero दिया है इसने, क्यों? क्योंकि हमने मिनट दिया है, घंटा दिया है, सेकंड ने मिली सेकंड नहीं दिए हैं। अगर आपको देने हैं मिली सेकंड्स भी तो एक काम कर लेते हैं, खास आपके लिए इंसर्ट कर लेते हैं, ठीक है। आईडी कुछ भी मान लेते हैं, आईडी 11 मान लेते हैं, नाम अजय, नाम अजय मान लेते हैं, और यहाँ पर क्या करेंगे, डॉट मिली सेकेंड्स, ठीक है, मान लेते हैं 778, ठीक है, एक्नॉलेज हो गया है। अब एक काम करते हैं, सेम एग्रीगेशन पाइपलाइन जो है चलाते हैं अजय के लिए, तब आपको मिल जाएंगे मिली सेकेंड्स भी। अजय देख रहे हैं 778 मिली, ठीक है, बहुत ही बेहतरीन, ठीक है। तो हमारा सुंदर एग्जाम्पल क्या था, ये था आपके आंखों के सामने कि हमने मैच कर दिया भाई नेम श्याम, ठीक है, फिर प्रोजेक्ट कर दिया, हमने यूज़ कर लिया ऑपरेटर क्या, day of month, month, day of year, hour, millisecond, ठीक है, हम ये एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं फ्रॉम डेट। एक बार शक्ल देख लेते हैं सबकी, ठीक है, राम श्याम अक्षित अजय, बहुत अच्छी बात है। एक काम करते हैं, एक बंदा है जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है अमित, उसका जन्म अभी हुआ है, बिल्कुल अभी, ठीक है। तो आया उसे डेट क्या लिखूंगा मैं, अभी की डेट, फिर देखूंगा क्या डेट है भाई, टाइम क्या है, ऐसे नहीं, हम यूज कर लेंगे new Date का, ठीक है। new Date के हेल्प से हम current date and time represent कर सकते हैं। एंटर करते हैं, ठीक है, प्रिटी किया फिर से। अब देखो ये क्या है, आज का समय बता रहा है, 2023 सात महीना एंड 20 तारीख, बहुत बढ़िया टाइम है, बहुत ही बेहतरीन टाइम है भाई, देख रहे हो यूटीसी का टाइम है ऑब्वियसली, ठीक है, 16 16 16, ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया, और मिली सेकेंड भी दे रखा है, ठीक है। अब देखिए ये मेरे को अच्छा नहीं लग रहा, मेरे को क्या अच्छा नहीं लग रहा, ये आईएसओ डेट फलाना ढिमकाना, ये ना मेरे को अच्छे नहीं लग रहे। मैं चाहता हूँ मैं यूज करूँ एग्रीगेशन का, मैं यूज करूँ एग्रीगेशन का और इनको अपने मन चाहे फॉर्मेट में तब्दील कर दूं, तो कैसे कर सकते हैं, समझ रहे हो बात को? तो आपके सामने उसका सिंटैक्स लिखा हुआ है, ऑपरेटर है dateToString, then उसके अंदर आप फॉर्मेट देंगे एंड देंगे डेट, ठीक है। dateToString ऑपरेटर है जो कि एक्सेप्ट करता है फॉर्मेट, आपका कस्टम फॉर्मेट एंड आपकी डेट, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। मैं क्या चाहता हूं, db dot aggregate, aggregate किया मैंने, sorry db dot students dot aggregate, ठीक है, स्टूडेंट्स डॉट एग्रीगेट, ठीक है, क्या लेता है एग्रीगेट, लिस्ट लेता है कॉमा सेपरेटेड पाइपलाइंस की, ठीक है। मैं क्या चाहता हूँ, एक काम करिए, मैं अभी के लिए सिंपल रखना चाहता हूँ, ठीक है, मैं प्रोजेक्ट कर लेता हूँ डायरेक्ट, ठीक है, सिंपल सी कहानी है, डायरेक्ट प्रोजेक्ट कर लेता हूँ, प्रोजेक्ट, ठीक है। और प्रोजेक्ट करते हैं। मेरे को नाम चाहिए बस, नाम वन कर लिया, आईडी मैंने ज़ीरो कर ली, आईडी ज़ीरो कर ली, ठीक है, आईडी ज़ीरो कर ली मैंने, ठीक है, आ गया, ठीक है। एक बार प्रीटी फिर से कर लेते हैं, ठीक है। और मेरे को क्या करना है अब, ये जो डेट्स है ना, ये जो डेट्स हैं मेरे को कैसी चाहिए, नाम तो फील्ड का डीओबी ही होगा, लेकिन अब यहाँ पे मैं लिखूंगा कथा। कथा क्या, DateToString ऑपरेटर का इस्तेमाल, ठीक है, DateToString ऑपरेटर का इस्तेमाल। मैंने आपको बताया था कि उसकी शक्ल कैसी होती है, फॉर्मेट, फॉर्मेट लेता है, फॉर्मेट सिंपल सा दे दिया मैंने, जैसे बचपन में लिखते थे ना कि date slash month slash year, तो वो फॉर्मेट हम यूज करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम याद रखिएगा चीज, डेट को परसेंटेज डी से आइडेंटिफाई करते हैं, है ना, डे को, then slash then percentage M slash percentage Y, ठीक है। अच्छा, ये हमारा फॉर्मेट हो गया। और दूसरी फील्ड क्या थी, दूसरी फील्ड थी हमारी डेट, जिसमें हम अपनी डेट देंगे, बेसिकली डेट एक्सप्रेशन यानी कि अपनी डेट दे दीजिए, या फिर अगर कुछ खेलना है डेट के साथ तो खेल के दे दीजिए, ठीक है। डेट, अच्छा डेट में क्या जाएगा, हमारी फील्ड का नाम डीओबी, ठीक है, एंटर किया। अच्छा ये ईयर के लिए कैपिटल वाई होता है, ठीक है भाई, आ गया भाई। अपने बचपन के दिन याद आ गए हैं जब हम ऐसे डेट लिखते थे, बहुत बढ़िया बात है। अच्छा अब मेरे को मान लीजिए आर बी इंक्लूड करना है, तो कैपिटल एच जो होता है वो आर को डिनोट करता है, देन कॉलन चाहिए मेरे को, कैपिटल एम मिनट को colon, then capital S second को, ठीक है, आ गया, ठीक है। तो भाई इस वीडियो में हमने पढ़ा डेट्स इन MongoDB. आशा करता हूं आपको समझ में आ गया होगा, नहीं आया है तो अपने दुख दर्द कमेंट में बताइए। नेक्स्ट वीडियो की लिंक आपको इस कार्ड पर मिल जाएगी।